हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा पाँचवीं की हिंदी पाठ चार कश्मीरा। तो इस पाठ में आप देख रहे हो कश्मीर की बेटी के दो चित्र दिए गए हैं, चित्र वन एंड चित्र टू। तो आपको करना क्या है, इसमें हमें इन दोनों चित्रों का निरीक्षण करके दस अंतर ढूँढने हैं। यहाँ पे आपको लिख के दिया हुआ है, विद्यार्थियों से दोनों चित्रों को ध्यान से देखकर इनमें दस अंतर बताने के लिए कहें, जम्मू कश्मीर की बेटी के संबंध में जानकारी दें। तो पहले तो हम जम्मू कश्मीर के बारे में जान लेते हैं। आपको पता है हमारे भारत का नक्शा कुछ इस तरीके से है और नीचे इस तरीके से, मतलब बड़ा सा है, ऐसा नहीं है। तो ये वाला जो पार्ट है, तो ये वाला पार्ट हम देखते हैं कि हम इसे क्या कहते हैं, नॉर्थ साइड हमारे देश का। तो जम्मू कश्मीर किस साइड में है यहाँ पे, तो हम देखेंगे हमारा जो जम्मू कश्मीर है इस साइड में आता है ना, तो ये है। तो इसे भारत का स्वर्ग माना जाता है। किसे? कश्मीर को। कश्मीर को हम भारत का स्वर्ग मानते हैं। इवन हम कहते हैं पूरी दुनिया का स्वर्ग है। इतनी सुंदर जगह है, इतनी सुंदर जगह है ये। चारों तरफ देखोगे तो आप पूरे पर्वत जो हैं, पहाड़ हैं, पूरा उस पर बर्फ़ की चादर फैली हुई है, बड़े बड़े पेड़ उस पर मतलब बर्फ़ के टुकड़े गिरते रहते हैं। सुंदर वादियाँ, सुंदर झीलें वहाँ की, बहुत ही सुंदर सुंदर झीलें हैं वहाँ पे, अलग अलग तरीके के फ्लावर्स हैं, जड़ी बूटियाँ वहाँ की। तो वहाँ पे सब कुछ बहुत ही सुंदर है, वहाँ का पर्यावरण, वहाँ का वातावरण बहुत ही सुंदर है। ठीक है, तो देखने में बहुत ही सुंदर दृश्य वहाँ का हम देखते हैं। तो इस तरीके से, और वहाँ पे ये जो बोट होता है ना, बोट, इसे हम क्या कहते हैं, इस बोट को शिकारा, जो इस तरीके की बोट वहाँ पे चलाया जाता है उसे कहते हैं शिकारा। ठीक है, और ये जो आप देख रहे हो उसे हाथ में जो लिया हुआ है इसने, ये कश्मीर की बेटी ने, इसे हम कहते हैं चप्पू, क्योंकि ये पानी को पीछे धकेलने का काम करता है, उसकी उससे क्या होता है, ये चलता है आसानी से, है ना। तो अब हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या, तो आप देख रहे हो यहाँ पे, तो कश्मीर क्या है, भारत का एक अभिन्न अंग है और कश्मीर भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। ओके, सो भारत के हर राज्य का पहनावा, वेशभूषा हम देखें, महाराष्ट्र का, पंजाबियों का, ठीक है, साउथ इंडियन का, तो उनका वेशभूषा जो पहनावा है वो अलग अलग है, है ना। तो इसी तरीके से जो कश्मीर के लोग जो पोशाक पहनते हैं, जो औरतें इस तरीके से पोशाक पहनती हैं, कुछ इस तरीके से दिखाई देती हैं उनका पोशाक, देखिए इस तरीके से। आपने मूवीज़ में पिक्चर बहुत सारे देखा होगा, बहुत सारे पिक्चरों में देखा होगा, मूवीज़ में देखा होगा, सीरियल में देखा होगा, तो इस तरीके से वो कपड़े पहनते हैं। देखिए बिल्कुल उसी तरीके से वो जो कश्मीर की बेटी है उसने भी ऐसे ही कपड़े पहने हुए हैं, है ना। और इस तरीके से वो भी झील में इस तरीके से बैठी हुई है, जैसे कि ये बैठी हुई है। तो देखिए बिल्कुल वैसे ही है ना कपड़े इसके भी। तो ये जो पोशाक है इसका नाम क्या है, इसे हम क्या कहते हैं, फेरन। इसे क्या कहा जाता है, इस पोशाक का नाम क्या है, फेरन। ठीक है, तो इस चित्र में जो ये युवती दिखाई दे रही है कश्मीर की बेटी, तो इस इसने जो पोशाक पहना हुआ है उसका नाम है फेरन, ये आपको याद रखना है। और ये जो पोशाक है ये कश्मीर का पारंपरिक पोशाक है, फेरन। ये बहुत पुराने टाइम से लोग पहनते आ रहे हैं और अभी भी पहन रहे हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, पारंपरिक पोशाक, है ना। तो ये है इस तरीके से। चलिए अब हम इसमें अंतर ढूंढते हैं।
तो पहले हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे आसमान पर से। मैं आपको लिख के भी दिखाऊंगी, ठीक है, इसका पीडीएफ भी मैं आपको दूंगी, लिख के दिखाऊंगी आपको किस तरीके से लिखना है आपको एग्ज़ाम में, वो आपको मैं लिख के दूंगी, तो ताकि आपको लिखने में दिक्कत ना हो। तो अब देखिए यहाँ पे पहले हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे पंछी हमें यहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं उड़ते हुए। अगर इस पिक्चर में देखिए, इस पिक्चर में तो इस चित्र में देखिए तो सिर्फ चार हैं, ठीक है। मतलब पहले चित्र में पंछी ज़्यादा हैं, पाँच हैं, और दूसरे चित्र में पंछी जो हैं वो कम हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें उसके नीचे आते हैं तो ये जो पहाड़ देखते हैं हम, तो आप आप यहाँ पे भी पहाड़ देख पा रहे हो, लेकिन क्या अंतर है, पहले चित्र में यहाँ पे इस पहले वाले पर्वत पे क्या है, बर्फ़ है, जबकि यहाँ पे नहीं है, दूसरे चित्र में नहीं है। अब उसके नीचे आते हैं जस्ट हम, तो यहाँ पे आप देखोगे कि पहले चित्र में आपको यहाँ पे जो पेड़ हैं वो ज़्यादा दिखाई देंगे। आप देखोगे ये यहीं पे इतना ही है, उसके बाद यहाँ पे दो और ज़्यादा है, एक्स्ट्रा है। तो इस पहले चित्र में पेड़ भी ज़्यादा हैं और दूसरे चित्र में कम है। मैं आपको लिख के भी दे दूँगी, तो टेंशन मत लेना आप। और आप ये चप्पू देखो जिससे कि वो नाव चला रही है, तो आप देखो तो इसका जो आकार है वो चौकोर है और इसका जो है पान के आकार का है, है ना। और आप यहाँ पे देखो तो ये क्या है, यहाँ पे जो लॉकेट है, हार का ये जो लॉकेट है पहले चित्र में, यहाँ पे तीन मनके नहीं हैं इस तरीके से, जबकि यहाँ पे आप देखो तो तीन मनके दिखाई दे रहे हैं हमें, है ना। यहाँ पे आप देखो तो इस तरीके से तीन मनके इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, जबकि यहाँ पे नहीं है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट अंतर अपना। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं नीचे के साइड में जो घाघरा है कश्मीर की बेटी का, तो आप देखो यहाँ पे ये जो पार्ट आप देखोगे ये वाला, तो आप देखो यहाँ पे ये लाइट पिंक है, मतलब हल्का गुलाबी है, जबकि ये वाला आप देखो वही है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है, दूसरे चित्र में क्या है, गाढ़े रंग गुलाबी है, ठीक है, गाढ़ा गुलाबी है, यहाँ पे गहरा गुलाबी है। तो अभी नेक्स्ट देखते हैं हम। यहाँ पे देखिए एक टोकरी दिया हुआ है और एक मटकी दिया हुआ है, उसके बीच में आप देख रहे हो एक फूल भी है, लेकिन यहाँ पे आप देखो जबकि दूसरे चित्र में फूल नहीं है। अब हम मटकी की तरफ जाते हैं, देखिए तो अगर मटकी की तरफ आप देखो तो ये जो आपको पेंदी दिखाई दे रहा है मटके का, वहाँ पे डिज़ाइन नहीं है, जबकि यहाँ पे देखो छोटे छोटे टपकी दिए हुए हैं, मतलब छोटे छोटे इस तरह से डिज़ाइन दिए हुए हैं, दिखाई दिया आपको। एक अंतर और मैं बताती हूँ आपको यहाँ पे, देखिए अभी और भी अंतर है इसका, यहाँ पे एक नहीं अभी कई सारे हैं। देखिए जैसे कि आप इस हाथ में देखो तो कश्मीर की बेटी के बाएं हाथ में कंगन है, जबकि आप दूसरे चित्र में देखोगे तो यहाँ पे कंगन नहीं है। और एक और अंतर, नेक्स्ट अंतर ये है कि यहाँ पे देखो ये जो चुनरी है, ये दुपट्टा यहाँ नीचे तक आ रहा है बाएं हाथ के, जबकि यहाँ पे नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे वो नहीं है, ठीक है।
और इस तरीके से हमारे दस अंतर कंप्लीट होते हैं, लेकिन एक अंतर मुझे और दिखाई दे रहा है इसमें, क्या है वो पता है? आप ये वाला पार्ट देखो, ये वाला, तो आप देखोगे कि ये हल्का सा गुलाबी है, लेकिन आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको वो हल्का गुलाबी नहीं नज़र आएगा जो पहली पट्टी है। तो ये भी मुझे दिखा, ठीक है। तो अगर ऐसे हम देखो तो तब तब तो ये यहाँ पे ग्यारह हो जाएगा अगर आप काउंट करोगे तो। चलिए मैं आपको पीडीएफ में लिख के बता देती हूँ यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अच्छे से लिख के दिया हुआ है। चित्र वन, चित्र टू, पहले चित्र में ज़्यादा पंछी दिखाई दे रहे हैं जबकि दूसरे चित्र में कम है। पहले चित्र में पहाड़ पर बर्फ़ है जबकि दूसरे चित्र में बर्फ़ नहीं है। पहले चित्र में पेड़ों की संख्या अधिक है जबकि दूसरे चित्र में पेड़ों की संख्या कम है। चौथा में पहले चित्र में चप्पू का आकार चौकोर है जबकि दूसरे चित्र में चप्पू का आकार पान के आकार का है। कश्मीर की बेटी के हाथ में बाएं हाथ में कंगन है जबकि दूसरे बाएं हाथ में कंगन नहीं है। छठा देखिए तो पहले चित्र में कश्मीर की बेटी के गले का जो हार है उसमें तीन मनके नहीं हैं जबकि दूसरे चित्र में हार में तीन मनके हैं। सातवां अगर हम देखें तो पहले चित्र में कश्मीर की बेटी के वस्त्र में पट्टी का कलर हल्का गुलाबी है जबकि दूसरे चित्र में गाढ़ा गुलाबी है, जो हमने घाघरा देखा। आठवां देखिए तो पहले चित्र में एक फूलों की टोकरी और एक मटका है और उन दोनों के बीच में एक फूल है जबकि दूसरे चित्र में फूल नहीं है। पहले चित्र में मटके के पेंदी में कोई डिज़ाइन नहीं है और दूसरे चित्र में मटकी में डिज़ाइन है। पहले चित्र में बाएं हाथ के नीचे दुपट्टा नहीं है जबकि दूसरे चित्र में बाएं हाथ के नीचे दुपट्टा दिखाई दे रहा है। पहले चित्र में नाव की पट्टी गुलाबी रंग की है जबकि दूसरे चित्र में कोई रंग नहीं है। तो ये आप ये ग्यारह वाला आप स्किप भी कर सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, बाकी के आप लिख सकते हो जो जो आपको दिखाई दे दे रहा है। तो मुझे जो जो दिखाई दिया मैंने वो सारे डिफरेंस आपको बताया, आपको भी जो दिखाई दे आप वो भी बताओ, ठीक है। सो, कोई भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करोगे इस तरीके से, जब बेल आइकन प्रेस करोगे तो थ्री ऑप्शन आएंगे, तो ऑल वाला ऑप्शन क्लिक करिएगा। उससे क्या होगा कि जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप ईजिली वीडियो देख पाओगे, ढूंढना नहीं पड़ेगा। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प मिल जाएगी। ओके।